नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजा गुप्ता और स्वागत है आपका बेहल्पर यूट्यूब चैनल पे। तो देखिए, jharkhand सरकार के द्वारा लगातार अबुआ आवास को लेकर नए नए जो बात है वो कही जा रही है और यहाँ पर जो है एक बहुत बड़ा अपडेट आया है अबुआ आवास को लेकर। अगर आप जानना चाहते हैं कि अबुआ आवास जो है आपको कब तक मिलना स्टार्ट हो जाएगा, तो उसके लिए जो jharkhand सरकार है अबुआ आवास का पूरा नक्शा तैयार करने को कहा है कि अबुआ आवास जो है किस प्रकार से लोगों का बनना चाहिए, क्योंकि jharkhand सरकार जो है यह कहा है कि 3 कमरों का makan दिया जाएगा, लेकिन makan का नक्शा क्या होगा, किस प्रकार से makan बनाया जाएगा, उसका जो maping का काम है अभी शुरू कर दिया गया है और यह प्रक्रिया भी बहुत तेज़ी से चल रही है, जिससे आपको अबुआ आवास योजना का लाभ बहुत जल्द देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि जो जनता दरबार लगे उसमें ही देखने को मिल जाए। तो चलिए, जो पूरी खबर है कि नक्शा किस प्रकार से बनाया जा रहा है उसके बारे में जो भी अपडेट है, जो भी खबर है, मैं आपको बता देता हूं। तो चलिए, जो पूरी खबर है कि नक्शा किस प्रकार से बनाया जा रहा है, काम कितना स्पीड से चल रहा है, जो न्यूज़पेपर के आर्टिकल में लिखा हुआ है वो मैं आपको दिखा देता हूं, बता देता हूं, पढ़कर सुना देता हूं। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिएगा।
देखिए तो इस आर्टिकल पे क्या लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है कि 3 कमरों के अबुआ आवास का बनाया जा रहा है डिज़ाइन। और डिज़ाइन जब बनकर तैयार हुआ, पहले एक डिज़ाइन तैयार हुआ था जिनमें 3 कमरा और एक शौचालय था और जिसका जो लागत है वो दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये था। ठीक है, दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये था। तो इसमें जो पूरा न्यूज़ है, पूरा खबर है, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ और ये आपके लिए ज़रूरी है, जिससे आपको पता लग जाएगा कि अबुआ आवास आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, शुरू से पढ़ते हैं। राज्य के ग्रामीण बेघरों को, यहाँ से एकदम शुरू है आर्टिकल, ठीक है, तो यहीं से मैं पढ़ रहा हूँ। राज्य के ग्रामीण बेघरों को अबुआ आवास योजना से 3 कमरों का makan मिलेगा। इसके लिए डिज़ाइन तैयार किया जा रहा है। 3 कमरों और एक शौचालय का डिज़ाइन बन रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के समक्ष डिज़ाइन का प्रेजेंटेशन होगा। इसके बाद इसे फाइनल किया जाएगा। तो पहले जो है प्रेजेंटेशन जो है आलमगीर आलम जो विकास मंत्री है jharkhand का और जो सीएम है हेमंत सोरेन, दोनों के समक्ष, दोनों के पास में यह डिज़ाइन का दिखाया जाएगा, पूरा नक्शा, पूरा खर्च कितना बैठाया जाएगा, सारा चीज़ बताया जाएगा। इसके बाद इसके लिए जो है फाइनल किया जाएगा। तो इधर देखिए क्या लिखा हुआ है, प्रारंभिक चरण में जो डिज़ाइन तैयार किया जा रहा है उसमें तीन कमरों के मकान के लिए दो लाख पचहत्तर हजार रुपये से तीन लाख रुपए तक प्रति यूनिट लागत आने का अनुमान लगाया गया है। यह लागत काफ़ी अधिक है। ऐसे में इस पर मंथन भी हो रहा है। चूँकि मुख्यमंत्री की शुरू से इच्छा है कि बेघरों को तीन कमरे का आवास दिया जाए, ऐसे में इसका डिज़ाइन तैयार हो रहा है। इसमें शौचालय की भी व्यवस्था होगी। डिज़ाइन फाइनल होने के बाद ही योजना को लागू करने की दिशा में ग्रामीण विकास विभाग आगे बढ़ेगा। जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत दो कमरे का मकान मिलता है। इसी दो कमरे में पूरा परिवार रहता है। इसकी लागत आईएपी जिलों के लिए एक लाख तीस हजार रुपये और नॉन आईएपी जिलों के लिए एक लाख बीस हजार रुपये है। इतनी ही राशि केंद्र सरकार से मिलती है। इसके अलावा मनरेगा के कन्वर्जेंस से शौचालय निर्माण की भी योजना है। चूँकि मकान काफ़ी छोटा होता है, इसलिए राज्य सरकार ने पहले ही घोषणा की थी कि इन आवासों में एक अतिरिक्त कमरे के लिए अलग से पचास हजार रुपये दिए जाएंगे। यह नई स्वीकृति आवास योजना पर लागू होना था, पर नई स्वीकृति नहीं हुई, इसलिए इसका लाभ भी किसी को नहीं मिल पाया। बाद में राज्य सरकार ने अपनी अबुआ आवास योजना की घोषणा कर दी है। तो इससे आपको पता चल गया है कि अभी जो है स्थिति क्या है अबुआ आवास को लेकर। तो अबुआ आवास बहुत जल्द आपको देखने को मिल सकता है। जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि उनतीस दिसंबर तक जो है अबुआ आवास के लिए आवेदन कराया जा सकता है। तो I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूं कि जैसे ही अबुआ आवास को लेकर नया अपडेट आएगा तो सबसे पहले आपको मेरे द्वारा ही बताया जाएगा। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो पे किसी और jharkhand के अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार jharkhand.